Guys what's up bitcoin में नेक्स्ट 11 दिन में एक बहुत बड़ा धमाका हो सकता है। वो धमाके का रीजन क्या है, यहां पे तीन इंपॉर्टेंट फैक्टर्स को कंसीडर करने वाला हूं, आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं कि क्यों आज से एग्जैक्ट 11 दिन बाद कुछ bitcoin के प्राइस में आपको बड़ा देखने मिलने वाला है। क्या रीजन है, टेक्निकल एनालिसिस पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा, साथ में bitcoin के प्राइस पे इस चीज का क्या इंपैक्ट पड़ेगा, उसके बारे में आज के वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। साथ में bitcoin का जो टेक्निकल एनालिसिस है, एग्जैक्टली मैंने आपको बताया था कि जो 44,000 हमने inverse head and shoulders pattern के बारे में बात की थी, पता होगा एग्जैक्ट जो टारगेट मैंने आपको बताया था $44,800 टू $45,000, एग्जैक्टली उसी टारगेट से bitcoin के प्राइस को एक रिजेक्शन देखने मिला है। अब यहाँ पे नेक्स्ट मूव क्या हो सकता है उसके बारे में आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे, क्या क्या इंपॉर्टेंट पैटर्न्स देखने मिल रही है और मार्केट में क्या इंपॉर्टेंट न्यूज आ रही है, क्यों यहाँ पे 11 दिन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उसके बारे में आज के वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाले हैं। हर रोज मैं यहाँ पे आप लोगों के साथ जो इन्फॉर्मेशन शेयर करता हूँ उससे यहाँ पे कोई भी बेनिफिट मिलता है डेफिनेटली वीडियो को लाइक कीजिए। आपका, आपके लिए वो एक बटन है, but for me it is a motivation. अगर आप नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। Hey guys, I am Keyur, you are watching Crypto King YouTube channel. चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों आई होप यहाँ पे आप मेरा जो स्क्रीन है क्लियरली देख पा रहे हो, right. This is the chart of bitcoin. यहाँ पे एग्जैक्टली हमने बात की थी कि इस एग्जैक्ट लेवल पे मार्क करके दिखा देता हूँ, this is the exact level. यहाँ से bitcoin के प्राइस को रिजेक्शन मिलेगा। क्यों रिजेक्शन मिलेगा? बिकॉज अब प्रीवियसली भी हमने तीन फैक्टर्स डिस्कस किए थे, बट यहाँ पे शॉर्ट में बता देता हूँ क्या कि यहाँ पे भी bitcoin के प्राइस को रिजेक्शन मिला था, यहाँ पे भी bitcoin के प्राइस को रिजेक्शन मिला था और यहाँ पे भी bitcoin के प्राइस को रिजेक्शन मिला था। और हमने यहाँ पे डिस्कस किया था काफी सारे जो इंपॉर्टेंट चार्ट्स है मैं आप लोगों के साथ यहाँ पे शेयर करता रहता हूँ। आप डेफिनेटली टेलीग्राम चैनल जो है Crypto King Keyur, जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगी, वहां से ज्वाइन कर सकते हो। कंप्लीटली फ्री है, किसी को कोई भी पैसे देने की जरूरत नहीं है। आपको यहाँ पे स्कैमर्स मैसेज करेंगे, किसके नाम पे? मेरे नाम पे मैसेज करेंगे। अगर मेरे नाम से कोई भी मैसेज आता है ना, किसी को पैसा मत देना। मैं यहाँ पे सामने, मुझे खुद को भी पैसा मत देना, मैं यहाँ पे आपको वीडियो में बता रहा हूँ। अब यहाँ पे काफी इंपॉर्टेंट चार्ट्स जो मैं यहाँ पे शेयर करता रहता हूँ, अगर आप यहाँ पे क्लियरली देखो, देखो एक पैटर्न यहाँ पे एक बहुत अच्छी खासी पैटर्न देखने मिल रही है। उस पैटर्न के बारे में सबसे पहले बात कर लेते हैं। सेम पैटर्न है जो है inverse head and shoulders pattern. Inverse head and shoulders pattern क्या होती है मैं आपको यहाँ पे थोड़ा सा मार्क करके दिखा देता हूं। अगर आप यहाँ पे देखते हो, देखिए क्या हुआ एग्जैक्टली इस पॉइंट से यहाँ पे देखो क्या हुआ है, bitcoin का प्राइस नीचे गया फिर वापस ऊपर गया, उसके बाद ये नीचे गया वापस यहां से ऊपर गया, राइट। अब यहां से अगर bitcoin का प्राइस थोड़ा सा नीचे आता है, कौन सा लेवल तक आए, इस लेवल तक। ये लेवल कौन सा है वो भी मैं यहाँ पे आप, आप लोगों के लिए मार्क करके दिखा देता हूं। This level is coming at around 41,900 डॉलर्स, आप 42,000 डॉलर्स मान सकते हो। क्या हो, देखिए 42,000 डॉलर्स तक bitcoin का प्राइस आए, उसके बाद यहां से एक बाउंस बैक करे, हमें यहां पे एक inverse head and shoulder pattern, inverse head and shoulder pattern is very simple. यहां पे मैं वापस आपको दिखा देता हूं, बहुत ज्यादा सिंपल है। देखिए इस हिसाब से, उसके बाद इस हिसाब से, और यहां पे भी एक राइट शोल्डर बनना चाहिए, राइट। इस हिसाब से यहां पे प्राइस मूवमेंट अगर देखने मिले, उसके बाद क्या होना चाहिए, उसके बाद ये जो आपका एरिया है ना अराउंड 44,600, आप 45,000 डॉलर्स मान सकते हो। 45,000 डॉलर से bitcoin का प्राइस ऊपर जाए, वापस 45,000 डॉलर्स को रीटेस्ट करने आए, वहां से एक बाउंस बैक ले। हमारा टारगेट क्या है, अब आप सबको पता होगा टारगेट कैसे फाइंड आउट करना है, बिकॉज मैंने एक वीडियो में आपको दो दिन से बता रहा हूं। यहां से क्या करना है, देखिए यहां से एक लाइन ड्रॉ करनी है, कहां तक, तो यहां तक एक लाइन ड्रॉ करनी है। उस लाइन को यहां से उठा के आपको यहां पे लाइन को रख देनी है। क्या टारगेट यहां पे मिल रहा है आप देख सकते हो, the target is coming at around fifty, fifty three thousand five hundred dollars, right. आप समझ सकते हो 53,000 डॉलर्स यहाँ पे इसका टारगेट देखने मिल रहा है। बट कब ये चीज तभी होगी जब यहाँ पे 42,000 डॉलर्स, ये वाला एरिया 42,000 डॉलर्स से एक बाउंस बैक देखने मिले, उसके बाद 45,000 डॉलर्स का रेजिस्टेंस ब्रेक हो, उसके बाद आपको एक बहुत बड़ा मूव देखने मिल सकता है जो यहाँ पे bitcoin के प्राइस को लेके जा सकता है अराउंड 53,000 डॉलर्स। ये चीज आपको समझनी है। यहाँ पे कोई भी अर्जेंट अपडेट आती है ना, तुरंत ही टेलीग्राम चैनल पे चार्ट अपलोड करूंगा, साथ में मैं यहाँ पे टेलीग्राम चैनल पे आप लोगों के साथ वॉइस मैसेज भी शेयर करता हूं, जिससे आपको यहाँ पे अपने टेक्निकल एनालिसिस में यूजफुल हो, राइट। अब यहाँ पे मैंने आपको बताया कि नेक्स्ट 11 दिन क्यों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है and why it can cause a big धमाका, क्यों यहाँ पे एक बड़ा धमाका हो सकता है in the price of bitcoin, right. ये चीज मैं आपको दिखा देता हूं। यहां पे एक चीज आपको पता होगी, 15 मार्च को जो एफओएमसी की मीटिंग है फेडरल रिजर्व की, जो यूएस में इंटरेस्ट रेट को बढ़ाने वाले हैं। अब यहां पे यूएस में इंटरेस्ट रेट जब बढ़ेगा उस टाइम पे स्टॉक के प्राइस में डाउन देखने मिलेगा, डंप देखने मिलेगा, bitcoin के प्राइस में वोलेटिलिटी देखने मिलेगी, थोड़ा सा यहाँ पे मार्केट में पैनिक होगा, उस पैनिक की वजह से थोड़ा सा यहाँ पे आपको एक पुल बैक देखने मिल सकता है। 15 मार्च ये डेट यहाँ पे आपको ध्यान रखनी है। देखिए कोई भी अर्जेंट अपडेट आती है मैं तुरंत अपडेट करूंगा, लेकिन अभी के लिए news क्या निकल के आ रही है आप देख सकते हो। Powell backs quarter point rate rise in March despite Ukraine war effects. तो यहां पे इतना बड़ा बड़ा कोई राइज नहीं करने वाले, एक छोटा राइज करने वाले इंटरेस्ट रेट में, डेफिनेटली इंटरेस्ट रेट में राइज होगा, ये यहां पे इन लोगों ने बताया है। साथ में आप देख सकते हैं Asian stock rise after federal chair supports a smaller rate hike. यहां पे कोई बड़ा हाइक नहीं है, मतलब इंटरेस्ट रेट कुछ बहुत ज्यादा बढ़ाने वाले नहीं है, थोड़ा सा यहां पे इंटरेस्ट रेट बढ़ाएंगे, बट अगर थोड़ा सा भी बढ़ाते हैं ना, आपको पता होगा एक दो दिन के लिए तो मार्केट में पैनिक बन ही जाता है और उस पैनिक की वजह से यहाँ पे आपको bitcoin के प्राइस में या फिर स्टॉक मार्केट के प्राइस में भी आपको यहाँ पे एक अच्छा खासा डाउनवर्ड मूवमेंट देखने मिलेगा। उस 15 मार्च इस डेट को आपको यहाँ पे याद रखना है। साथ में उसके आसपास ये तो एक फैक्टर हो गया, आपको समझ में आया होगा। आज सुबह मैंने आप लोगों के साथ यहाँ पे एक ट्वीट शेयर की है, वो ट्वीट को आप डेफिनेटली अगर आप रीट्वीट कर सकते हो। देखिए, are you happy with the thirty percent crypto tax in India, definitely इसको रीट्वीट करो if you are not happy. यहां पे मैंने ये शेयर किया है क्योंकि पार्लियामेंट का जो सेकंड सेशन है, बजट मतलब दो पार्ट्स में, जो दूसरा पार्ट है वो फोर्टीन्थ मार्च को है। देखिए फोर्टीन्थ मार्च को पार्लियामेंट का बजट सेशन का सेकंड, सेकंड जो सेशन है, सेकंड पार्ट है, वो यहां पे चालू होने वाला है। 15 तारीख को एफओएमसी फेडरल रिजर्व की मीटिंग है। 14, 15, 16 ये वाली जो डेट्स है ना, उसमें एक बहुत बड़ा धमाका, मतलब बहुत वॉलेटिलिटी आपको bitcoin के प्राइस में देखने मिल सकती है। इस चीज का आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। बाकी टीए के हिसाब से क्या आपको देखने मिलेगा, सारी चीजें मैं यहाँ पे आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, तो इस चीज को यहाँ पे डेफिनेटली ध्यान में रखो। देख सकते हो मार्च फोर्टीन्थ टू अप्रैल 8 ये यहाँ पे सेकंड सेशन होने वाला है। साथ में यहाँ पे आप देख सकते हो एक और चीज मैं आप लोगों के साथ यहाँ पे शेयर करना चाहता हूं, जो है bitcoin मंथली रिटर्न्स। अगर आप यहाँ पे देखते हो, देखिए मार्च मंथ में अगर आप 2010 से लेके 2011, 2012, 2013 अगर आप ये डेटा कंसीडर करते हो ना, तो मार्च के मंथ में अगर आप यहाँ पे देखो तो रेड में ही देखने मिला। देखिए 2018 में रेड था, 17 में रेड था, लेकिन एक चीज है 2021 और 2019 ये दो साल में यहाँ पे ब्लू था, बाकी 2013 में ब्लू था, बट बाकी सारे सालों में यहाँ पे रेड देखने मिल रहा, मिला था, राइट। इस चीज के बारे में भी यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान रखना है। तो तीन फैक्टर्स है, एक है यूएस में इंटरेस्ट राइज, दूसरा फैक्टर आ जाता है पार्लियामेंट का बजट सेशन, यहाँ पे क्रिप्टो पे 30% टैक्स के बारे में वापस रीडिस्कशन हो सकता है, बिकॉज यहाँ पे काफी ज्यादा हम लोग ट्वीट्स कर रहे हैं on Twitter regarding reduce, hashtag reduce crypto tax. आप डेफिनेटली आप भी, आप लोग भी यहाँ पे इस चीज को सपोर्ट करो। साथ में तीसरी चीज यहाँ पे आ जाती है मार्च मंथ का जो हिस्टोरिकल डेटा है, उससे हमें देखने मिलता है कि रेड कलर में, मतलब रेड कैंडल्स जो है मंथली यहाँ पे हमें देखने मिली है। इन चीज़ों का आपको यहाँ पे बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होगा। अब यहाँ पे इसके बारे में कोई भी अर्जेंट अपडेट, बाकी टेक्निकल एनालिसिस के हिसाब से क्या होना चाहिए, bitcoin का प्राइस $42,000 तक जाए, उसके बाद $45,000 तक बाउंस बैक करे, $45,000 को ब्रेक करे, उसके बाद bitcoin का प्राइस यहाँ पे आपको $53,000 तक देखने मिल सकता है। But it also depends on the news, तो news किस हिसाब से आती है मैं आपके साथ यहाँ पे अपडेट करता रहूंगा। डेफिनेटली टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, ट्विटर अकाउंट को फॉलो कर सकते हो। और दोस्तों आई होप आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। जो भी इंफॉर्मेशन, तीन फैक्टर्स मैंने यहाँ पे आप लोगों के साथ शेयर किए हैं वो आपको समझ में आए होंगे। और कोई क्वेश्चन है definitely you can let me know in the comment section below.
बाकी अगर आज का वीडियो पसंद आया डेफिनेटली वीडियो को लाइक कीजिए। आपका एक लाइक यहाँ पे मेरे लिए for me it is a motivation. अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब के बाजू में आपको बेल आइकन भी मिल जाता है, वो भी प्रेस कर दीजिए। चलिए दोस्तों, इसी के साथ आज का वीडियो खत्म करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Stay safe, stay healthy, thank you, जय हिंद।